इस चैप्टर में हम लोग बेसिक बेसिक कंसेप्ट, मतलब कुछ छोटे छोटे इंपॉर्टेंट टर्म्स पढ़ने वाले हैं इकोनॉमिक्स से रिलेटेड, जो आपके पूरे चैप्टर्स में, पूरे इकोनॉमिक्स के बुक में 11th हो या 12th हो, आपको वो ये कंसेप्ट यूज होने वाले हैं। फर्स्ट टर्म, इकोनॉमी क्या होती है? इकोनॉमी की जहाँ बात कर रहे हो, इट्स अ वाइडर टर्म। पूरे इंडिया की इकोनॉमी के बारे में आप बात कर रहे हो, पूरे इंडिया का इकोनॉमी, पूरे अमेरिका का इकोनॉमी, चाइना की इकोनॉमी, ठीक है, जापान की इकोनॉमी, आप पूरे इकोनॉमी लेवल, एक बड़े लेवल की बात करो। और इकोनॉमिक्स क्या है? ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको अंडरस्टैंडिंग देता है इकोनॉमिक्स की, ठीक है। उसके बाद में ये एक इकोनॉमी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप काम करते हो और पैसे कमाते हो। ये ऐसा प्लेटफॉर्म है। कोई इंसान रेलवे में वर्क कर रहा है, वो पूरा entire system will be your economy, ठीक है। कोई बस कंडक्टर है, entire system will will be your economy. वो बस कंडक्टर है और वो वहाँ से कुछ अर्न कर रहा है, कहीं और जॉब कर रहा है, कोई कंपनी में जॉब कर रहा है, वो कहीं से अर्न कर रहा है, वो ऑटो रिक्शा चला रहा है और वो वहाँ से कुछ पैसे कमा रहा है, उसकी नॉर्मल से एक अपनी खुद की शॉप है। सारी चीज़ें इकोनॉमी का पार्ट है, सारी चीज़ें इकोनॉमी का पार्ट है। कोई बिल्डिंग बना रहा है और वो वहाँ से पैसे अर्न कर रहा है, इकोनॉमी का पार्ट है, ठीक है। कोई रेलवे लाइंस का कंस्ट्रक्शन कर रहा है, कुछ आ, कोई वुड फर्नीचर वगैरह का काम, कुछ कुछ भी, ये अंटायर सिस्टम। तो गाइस इकोनॉमी क्या है? ये सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज जो एक पर्टिकुलर एरिया में हो रही है and how people earn for their livelihood, और वहाँ के लोग क्या काम करके पैसे कमाते हैं। ये एक चीज़ लर्न हो गया। एज इट इज लर्न करने की जरूरत नहीं है बिकॉज कोई भी इकोनॉमिक्स की डेफिनेशन नहीं है, ठीक है। तो आप आपके ओन वर्ड में लिख सकते हो। आप ये भी लिख सकते हो कि इकोनॉमी एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आ, क्या बोलते हैं, जो लोग होते हैं वो वर्क करते हैं और वहाँ से they earn for their livelihood. इस तरह से भी लिख सकते हैं, where people work and they earn for their livelihood, चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। ओके, now there are three types of economic. Goods का प्रोडक्शन करना, गुड्स को प्रोड्यूस, गुड्स को डिस्ट्रीब्यूट करना और गुड्स का एक्सचेंज करना, ये भी हमने पढ़ लिया था। नाउ तीन टाइप की इकोनॉमी होती है। There are three types of economy, ठीक है। एक है सेंट्रली प्लान्ड इकोनॉमी, एक है मार्केट इकोनॉमी जो मार्केट के बहाव से हो जाता है, एक तरफ डिमांड होगा एक तरफ सप्लाई होगा। सारी चीज़ें याद आनी चाहिए, ठीक है। आई होप आपको सारी चीज़ें रिकॉल हो रही है। And third one is your mix economy, मतलब कैपिटलिस्ट इकोनॉमी और सोशलिस्ट इकोनॉमी का मिक्सचर, मतलब सेंट्रली प्लान इकोनॉमी और मार्केट इकोनॉमी का मिक्सचर, मतलब प्राइवेट सेक्टर पब्लिक सेक्टर का मिक्सचर। याद आ रहा है सारी चीज़ें, कंसेप्ट याद आ रहे हैं? यस और नो? कंसेप्ट याद आ रहे हैं? बता दो फटाफट से, बोलो। यस, बढ़े आगे फिर हम लोग। आई होप आपको इकोनॉमी लर्न हो गया है, आपको एक्टिविटीज़ कितने होते हैं, तीन टाइप के एक्टिविटीज होते हैं वो लर्न हो गया। मैम कई बुक में हमको कंजम्पशन दिखता है, एक्सचेंज नहीं दिखता। One and the same thing, पैसे दो, सामान लाओ, गुड्स को कंज्यूम करो।
ठीक है, एक शर्ट बाय किया है आपने, पैसे दिया शॉपकीपर को, शर्ट परचेज किया और गुड्स का कंजम्पशन किया। मतलब कई बुक में प्रोडक्शन डिस्ट्रीब्यूशन कंजम्पशन दिखता है, कंफ्यूज नहीं होना, एक ही बात है। कई बुक में आपको प्रोडक्शन डिस्ट्रीब्यूशन एक्सचेंज दिखेगा, एक ही बात है। एक्सचेंज और कंजम्पशन एक ही चीज़ है। ये भी कंसेप्ट क्लियर हो रहा है, ठीक है। तो बुक देख के ऐसे कंफ्यूज नहीं होना। अगर आप कोई और ऑथर्स की बुक या अगर आप सीए फाउंडेशन पढ़ रहे हो, ठीक है, या अगर आप और कोई एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। Okay, now types of economy, तीन टाइप्स है, ये भी हमने कर लिया। अब आज बात करते हैं गाइस इकोनॉमिक्स की। आज बात करते हैं कि ये सब्जेक्ट पढ़ना क्यों है, इकोनॉमिक्स क्या होता है, ठीक है। ओके, सी आज की दुनिया में इतने ज़्यादा प्रोग्रेसेस हो रहे हैं, इतनी ज़्यादा रिमार्केबल प्रोग्रेस हो रहा है, इतनी ज़्यादा साइंटिफिक इन्वेंशन है। जैसे कि अभी डेढ़ साल पहले ही कोरोना का वायरस आया था और आज आपके सामने due to inventions medicine ready है, within a year medicine ready है। वास्ट साइंटिफिक प्रोग्रेस है, वास्ट साइंटिफिक एक remarkable scientific progress, remarkable scientific invention and discoveries हो रहा है आपके इकोनॉमी में। तो एक काम करते हैं ना, पहले साइंस क्या होता है ये समझ लेते हैं कि what do you mean by the science. Science क्या होता है? एक सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज, एक systematic body of knowledge. What do you mean by science? Science is a systematic. अरे भाई कोई चीज़ है तो वो क्यों है, ठीक है। अगर कोरोना वायरस आया तो क्यों आया, कहाँ से आया, कैसे सही होगा, उसका इलाज क्या है, सारी चीज़ें एक सिस्टमैटिक बॉडी ऑफ नॉलेज है। क्यों, क्या, कब, कैसे, सब समझ में आ रहा है। तो व्हाट डू यू, अगर, अगर हम लोग साइंस समझे तो साइंस क्या है? It is a systematic body of knowledge. ये क्लियर हो रहा है। अब ये जो साइंस है ना, ये भी आपके दो टाइप्स है। एक पार्ट होता है साइंस का नेचुरल साइंस, दूसरा है सोशल साइंस। चार्ट्स की पूछ बातें कर रहे थे, ये देखो इस तरह के पूरा इकोनॉमिक्स इस तरह के चार्ट्स में मैंने आपको देना है। ये दिख रहा है। अगर आपको मैं अभी टेक्स्ट बुक अगर आपकी ओपन करवा के दूंगी ना तो पूरा थ्योरेटिकल पैराग्राफ टाइप में बोरिंग फॉर्म में दिया है आंसर्स, कोई सेंस नहीं बनता। एग्जाम में लिखोगे तो भी मार्क्स नहीं मिलेगा, मिलेगा पांच में से तीन मिलेगा। क्या मतलब आता है मेहनत करके, मतलब क्या आता है, समझ रहे हो? और ये जो नोट्स है ये आपके टेक्स्ट बुक से ही बना है, तो चिंता बिल्कुल मत करो। Line by line, word by word लगे तो चेकआउट कर लो, एक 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 टॉपिक लगे तो चेकआउट कर लो, सारे टॉपिक्स कवर्ड है, टेक्स्ट बुक देखने की जरूरत नहीं है। बट इफ यू वांट, बिल्कुल आप खर, आपको अगर खरीदना है तो आप खरीद सकते हो, मेरे हिसाब से तो खरीदने की जरूरत नहीं है। मैथमेटिक्स ऑल्सो टेक्स्ट बुक्स वगैरह खरीदने की जरूरत नहीं है, अननेसेसरी पैसे वेस्ट मत करो, ठीक है। चलो आ जाओ टाइप्स। अब ये जो साइंस है दो टाइप के होते हैं। एक साइंस है तुम्हारा नेचुरल साइंस, एक साइंस है तुम्हारा नेचुरल साइंस। फॉर एग्जाम्पल कोरो कोविड या कोरोना का वायरस, ठीक है, ये कोरोना वायरस को सही करने के लिए बहुत सारी वैक्सीनेशंस आई है, यस और नो? तो इट्स अ साइंस कि ये रीज़न है और ये उसकी वजह है। लेकिन वहीं पे एक दूसरा साइंस होता है सोशल साइंस, एक दूसरा साइंस होता है सोशल साइंस। अच्छा, फर्स्ट टाइप है नेचुरल साइंस, जो अपने आप है, जो नेचुरल है, जो यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल है, जो एग्जैक्ट साइंस है। Speed is equal to distance upon time, exact science है, ठीक है। कोरोना वायरस की वैक्सीन्स अगर बनी है तो वो कुछ टेस्टिंग वगैरह करके बनी है, लैबोरेटरी में टेस्ट करके बनी है, वो लैबोरेटरी में टेस्ट करके बनी हुई है। ये जो एग्जैक्ट साइंस है, यहाँ पे एम्पेरिकल अप्रोच फॉलो होता है। कौन सा approach? Empirical approach. Madam empirical approach मतलब एक्सपेरिमेंटल अप्रोच रे बाबा। एम्पेरिकल वर्ड का अगर आप लोग डिक्शनरी मीनिंग देखोगे ना, तो वहां पे इसका मीनिंग दिया है एक्सपेरिमेंटल। एक्स लिख लो, साथ साथ में लिख लो मेरे, एक्सपेरिमेंटल अप्रोच। मैम ये सारी चीज़ें बुक्स में है, मैं आपको दिखा दूंगी बुक्स में, शांति, ठीक है। अभी पहले कंसेप्ट पे ध्यान दो, सारी चीज़ें बता दूंगी, चिंता मत करो। एम्पेरिकल अप्रोच फॉलो होता है, मतलब कोरोना वायरस की वैक्सीन्स बनाने के लिए भी हज़ारों बार टेस्टिंग वगैरह हुई है, ठीक है, एक्सपेरिमेंट्स किए हैं लोगों पे, लोगों पे नहीं, आई I mean mean, जो जानवर है, पहले बोलते हैं कि रैट टेस्टिंग होती है, सबसे पहले जो वैक्सीन बनती है उसको रैट्स पे होता है, रैट्स पे उसको टेस्ट करते हैं, अगर उन पे वो वैलिड उन पे असर दिखाता है, फिर बाद में हम लोग ह्यूमंस पे टेस्ट करते हैं। ह्यूमंस पे भी सबको नहीं लगा था, पहले जो फ्रंट लाइन वर्कर्स है उनके लिए लगा था, ठीक है, जो यंग पीपल थे उनके लिए लगा था, ओल्ड एज को भी स्टार्टिंग में नहीं लगा था, पहले से वो लोग टेस्ट कर रहे थे एक्सपेरिमेंट बेसिस पे। आज भी टेस्टिंग ही है क्योंकि अभी भी वैक्सीन फुल फ्लेज नहीं है, ठीक है, आज भी अभी दो दो तीन तीन वैक्सीन है, कोई स्पटनिक की अलग है, उसके बाद में अपने इसकी है, मुझे नाम याद नहीं आ रहा अभी वैक्सीन के, दो दो तीन तीन थे, ठीक है, मतलब एक आ, क्या नाम था यार गाइस, वैक्सीन्स के नाम बताना ज़रा, वैक्सीन्स के नाम बताना, नाम क्यों याद नहीं आ रहे हैं, वैक्सीन लेके टाइम हो गया इसलिए याद। वैक्सीन्स फॉर कोविड बताओ बताओ नाम बताओ, आपको याद है क्या? एक ये है ना, क्या बोलते हैं अपन, कोवैक्सीन है, उसके बाद में जाइडस कैडिला है, उसके बाद में आ, एक और था यार जो हमने लिया, हमने कौन सा लिया, sorry I don't remember the name. एक, अ, नहीं कोविन, हाँ कोविशील्ड यार, ये गाइस ये कोविशील्ड बहुत, अ, अ, क्या बोलते हैं सबको, मतलब मेजोरिटी ऑफ द लोगों को ये कोविशील्ड वैक्सीन लगी है। तो मुझे एक बात बताओ ना, अभी तो इस ये भी बातें हो रही है कि कोविशील्ड और कोवैक्सीन को मिक्स करके कुछ, अ, बनेगा, ठीक है। एग्जैक्टली कर क्या रहे हो आप? नेचुरल साइंस का पार्ट है वो, ये जो पार्ट है ये नेचुरल साइंस का पार्ट है। लेकिन जो हमारा इकोनॉमिक्स आता है, क्या इकोनॉमिक्स नेचुरल साइंस है? क्या इकोनॉमिक्स नेचुरल साइंस है? अब बात आती है मैडम इकोनॉमिक्स नेचुरल साइंस है या सोशल साइंस है? Economics is a social science. Madam क्यों सोशल साइंस? क्यों सोशल साइंस? इसलिए क्योंकि सोशल बोला ना, सोशल बोल रहे हो आप, तो सोशल मतलब सोसाइटी, सोशल मतलब ये सोशल मतलब क्या हो गया? सोसाइटी। सोसाइटी में कौन रहते हैं? ये ह्यूमंस रहते हैं, ये ह्यूमंस रहते हैं। तो अगर मैं बोलूँ कि वो, और ह्यूमंस की हम लोग यहाँ पे स्टडी करेंगे क्या मैडम? नहीं, ह्यूमंस के बिहेवियर्स की यहाँ पे हम लोग स्टडी करेंगे। किसकी स्टडी करेंगे? ह्यूमन के बिहेवियर्स की। तो कभी भी अगर सोशल साइंस वर्ड यूज होता है ना, तो समझ जाना यहाँ पे हम लोग सोसाइटी, सोसाइटी में रहते हैं ह्यूमंस, ह्यूमंस के बिहेवियर की यहाँ पे हम लोग स्टडी करते हैं, ठीक है। तो अब ऑब्वियसली मुझे एक बात बताना, क्या ह्यूमंस के बिहेवियर एक जैसे होते हैं हमेशा? अगर, अगर केतकी को दस हज़ार रुपये दे दिए हैं, ठीक है, अभी रक्षाबंधन था, आ, उसको दो तीन भाइयों ने मिलकर उसको दस हज़ार रुपये दे दिए हैं, अदिति को पाँच हज़ार रुपये मिल गए हैं, नहीं चलो अदिति के पास में भी दस हज़ार रुपये है, ठीक है। और कौन कौन है यहाँ पे? ऑब्वियसली मुझे लड़कियों के नाम लेने पड़ेंगे। मोनिका के पास में भी दस हज़ार रुपये है, ठीक है। भाइयों को लड़की, आ, कुछ नहीं मिलता, लड़कियों को ही मिलता है, है ना। तो मुझे एक बात बताओ, एक बात बताओ, क्या ये दस हज़ार रुपये से हर कोई एक ही खर्चा करेगा? केतकी बोली कि मुझे ड्रेसेस चाहिए या मुझे पढ़ाई करनी है, मुझे मोबाइल चाहिए, ठीक है, मेरे पास मेन प्रायोरिटी मेरी, मुझे भी कॉलेज के Lectures ऑनलाइन हो रहे हैं, क्लासेस के Lectures ऑनलाइन हो रहे हैं, मुझे मोबाइल चाहिए पापा, मैं ये दस हज़ार रुपये इकट्ठा करने वाली हूँ और मैं मोबाइल परचेस करने वाली हूँ। उसके पापा ने बोला ठीक है। वहीं पे मोनिका बोलती कि मैम मैं तो शॉपिंग करने वाली हूँ, मैं तो मेरे मॉम डैड के साथ घूमने जाने वाली हूँ या मैं फ्रेंड्स के साथ में घूमने जाने वाली हूँ। डिपेंड्स, उसके पास ऑलरेडी मोबाइल होगा। मुझे एक बात बताओ, क्या ये दस हज़ार रुपये का हर कोई इक्वल ही वे में खर्चा करेगा? क्या ये दस हज़ार रुपये को हर कोई इक्वल वे में ही यूटिलाइज करेगा क्या?
क्या इस टेन थाउजेंड से हर कोई इक्वली यूटिलाइज करेगा क्या? ये है हमारे केतकी, मोनिका, अदिति। अदिति अदिति बोलती है मैम मैं तो लोनावला चली जाऊंगी मस्ती के लिए, ठीक है, दीदी के साथ, दीदी जीजू के साथ हम लोग लोनावला में मस्ती करेंगे, घूमेंगे मैम, ओके। और मोनिका बोलती है कि मैम मैं मेरे फ्रेंड्स को पार्टी वगैरह दूंगी, उनको गिफ्ट वगैरह दूंगी और थोड़ी बहुत ना शॉपिंग वगैरह भी कर लूँगी, शॉपिंग वगैरह भी कर लूँगी। केतकी बोलती है मैम सारे मेरे पास मोबाइल नहीं है, सारे क्लासेस ऑनलाइन हो गए हैं, तो मैं तो मोबाइल ले लूँगी, मोबाइल ले लूँगी, आठ हज़ार में मोबाइल ले लूँगी, दो हज़ार रुपये का इंटरनेट का रिचार्ज भी करवा लूँगी, ये लो भाई। See guys can you see कि इस बात जब आती है एक दस हज़ार रुपये की, दस हज़ार रुपये से के भी सबके अलग अलग अपने अपनी चॉइसेस हैं, सारे ये सारे बच्चे के अपने अपने ह्यूमन बिहेवियर्स हैं, समझ रहे हो? तो इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट में हम यही ह्यूमन बिहेवियर्स की स्टडी करेंगे, हम यही ह्यूमन बिहेवियर्स की स्टडी करने वाले हैं इकोनॉमिक्स में। समझ में आ रहा है इकोनॉमिक्स में क्या पढ़ने वाले हैं हम? अरे बाबा अगर ठीक है चलो आप आपके चैप्टर्स के ना मुझे नाम बताओ बस, आप आपके चैप्टर्स के नाम देखो ज़रा। मनी किसके पास? ह्यूमंस, ठीक है, किसने बनाया? बैंक्स बना रही है फॉर ह्यूमंस, ठीक है। इकोनॉमी ऑफ महाराष्ट्र, अगेन आप महाराष्ट्र में रिलेटेड इकोनॉमीज की बात कर रहे हो। रूरल डेवलपमेंट इन इंडिया, गांव में, गांव में, गांव वालों का rural development. Population, population in India, भाई पॉपुलेशन बढ़ रहा है तो क्यों बढ़ रहा है, कम हो रहा है क्यों बढ़ रहा है, इस चैप्टर में आप ये सारी चीज़ें पढ़ोगे तो अल्टीमेटली तुम ह्यूमंस के बारे में ही बात कर रहे हो, यस और no. Poverty in India, sorry unemployment, seven chapter unemployment, job नहीं है, अरे किसके पास जॉब नहीं है? हमारे पास में कोविड था, लोगों को निकाला गया, फिफ्टी परसेंट ये किया है, फिफ्टी परसेंट लोगों को निकाला गया है, ठीक है, जॉब नहीं है, अनएम्प्लॉयमेंट है, पावर्टी है, गरीबी है। कौन गरीब है, किसकी बातें कर रहे हो? इनडायरेक्टली ह्यूमंस की ही बात कर रहे हो, यस और नो। इकोनॉमिक पॉलिसी किसके लिए बनाई जा रही है? ह्यूमंस के लिए। इकोनॉमिक प्लानिंग इंडिया के लिए कर रहे हो, किसके लिए? फाइनली किसके लिए? अभी जो केस हुआ है अफगानिस्तान में, अभी जो सिचुएशन हुई है गाइस, <laughs> मैम सात भाइयों से टोटल वन फिफ्टी आए थे। <laughs> कोई ना, कोई ना डिया, चलो आ जाओ।
अभी अभी आप देख रहे हो अफगानिस्तान में जो वहाँ के जो मेन लीडर्स है वो लोग ही छोड़ के भाग गए, यस और नो, ठीक है। तो ultimately economic planning in India, जब इंडिया में इकोनॉमिक प्लानिंग हो रही है तो वो किन के लिए हो रही है? इंडिया के लोगों के लिए हो रही है। लेकिन अफगानिस्तान में तो इकोनॉमिक प्लानिंग थी ही नहीं, इकोनॉमिक पॉलिसीज वगैरह नहीं थी, नहीं था, प्लानिंग्स वगैरह नहीं था, एक डिटेल्ड उनका इनकॉर्पोरेशन नहीं था। एटलीस्ट टच वुड इंडिया में है, समझ रहे हो? अल्टीमेटली आप ये समझ पा रहे हो ये सारी चीज़ें किसके लिए गई। इकोनॉमिक्स में आप कोई भी चैप्टर्स रिलेट कर पाओ, कोई भी चैप्टर्स को रिलेट करो, और ये चैप्टर जब आप लोग पढ़ोगे ना, ये मैं अभी नहीं बता पाऊंगी बिकॉज यहाँ पे ना कुछ स्टैटिस्टिकल फॉर्मूलेज का यूज़ है, स्टैटिस्टिकल फॉर्मूलेज का यूज़ है। बट जब आप लोग ये चैप्टर पढ़ोगे तब मैं आपको बताऊंगी कि ये भी ह्यूमंस के से रिलेटेड ही है, ये चैप्टर भी ह्यूमन से रिलेटेड ही है। समझ में आ रहा है? तो हम लोग इकोनॉमिक्स में क्या पढ़ने वाले हैं? Will study human behaviours. Human behaviours बोला तो कहाँ, कौन सा साइंस है ये? ह्यूमंस कहाँ रहते हैं? सोसाइटी में रहते हैं। तो कौन सा साइंस हो गया? सोसाइटी बोला तो मैं सोशल साइंस बोल दूं? भाई सोसाइटी बोला तो क्या हम इसे सोशल साइंस बोल दें? यस और नो? समझ में आ रहा है? तो इकोनॉमिक्स इज द, अब मेरे साथ साथ बोलो, economics is the social science. और ये जो सोशल साइंस है ये इनएग्जैक्ट है, एग्जैक्ट नहीं है कि दस हजार रुपये का कैसे खर्चा होना चाहिए, कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं है, कोई लॉज नहीं है, कोई कानून नहीं है। ये एक एब्स्ट्रैक्ट साइंस है, ये बिहेवियरल साइंस है। हमारे अदिति ने अलग खर्चा किया, हमारे मोनिका ने अलग खर्चा किया, हमारे केतकी ने अलग खर्चा किया, अपने अपने अकॉर्डिंगली उन्होंने अपनी अपनी ज़रूरतों के हिसाब से खर्चा किया। समझ में आ रहा है? कंसेप्ट समझा? क्लियर? पक्का? यहाँ तक बता दो। सोशल साइंस मतलब समझ में आ रहा है? यस। रुचा बोल रही है everything is related to humans. Exactly exactly. Economics बोला तो सोशल साइंस, इकोनॉमिक्स बोला क्या है? इकोनॉमिक्स सोशल साइंस है। आप इकोनॉमिक्स में ह्यूमंस के बिहेवियर्स की स्टडी करते हो। थोड़ा सा और आगे जब ये लेक्चर जाएगा ना, फिर मैं ये ह्यूमन बिहेवियर की बात बताऊंगी कि ये ह्यूमन बिहेवियर में क्या सारे ह्यूमन बिहेवियर्स ना, सिर्फ और सिर्फ economical economic aspect of human behaviour की स्टडी करोगे। ठीक है, बताती हूँ मैं वो, वो बाद में बताऊंगी, पहले इतना बता दो सोशल साइंस है ये समझ में आया? आर यू गाइस कन्विंस्ड कि इकोनॉमिक्स सोशल साइंस है? Tell me, do you guys convinced कि economics is a social science? Yes. Natural science है क्या? ऐसा साइंस है क्या जो यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल है, टेस्टेड है लैबोरेटरी में? क्या लैबोरेटरी में तुम ह्यूमन के बिहेवियर की टेस्ट कर पाओगे? एक महीने में अगर तुम अदिति को, अदिति, मोनिका और इनको आ, क्या बोलते हैं हमारे केतकी को अगर दस हज़ार देते हो, अगले महीने भी देते हो, तो वो अलग टाइप के खर्चा करेंगे, एक जैसा उनका एटीट्यूड नहीं रहेगा।
नेक्स्ट मंथ अगर मान लो उनकी दस हज़ार रुपये सैलरी आती है मान लो, तो उनका एटीट्यूड टोटल चेंज रहेगा, वो एक जैसा नहीं करेंगे। तो गाइज इसको हम लोग, ये यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल नहीं है, इसको लैबोरेटरी में टेस्ट नहीं कर सकते हैं। ये एम्पिरिकल अप्रोच, एम्पिरिकल अप्रोच मतलब एक्सपेरिमेंटल अप्रोच नहीं है, इसका एक्सपेरिमेंटल अप्रोच नहीं कर सकते, इसको हम लोग लैबोरेटरी में टेस्ट नहीं कर सकते, हम लोग यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल नहीं है ये सारी चीज़ें। समझ में आ रहा है आपको कंसेप्ट? तो चलो आ जाओ फटाफट से। What do you mean by this term science? Systematic body of knowledge, ठीक है। There are two types of sciences, one is natural science. अब मेरे साथ साथ जो मराठी मीडियम वाले बच्चे वो मेरे साथ साथ इंग्लिश में बोलने की कोशिश करेंगे, ठीक है। वन इज, एक टाइप है उसी को मैं बोल रही हूँ, one is natural science, another is social science, ठीक है। अब ना, जो हमारा नेचुरल साइंस है वो क्या होता है, जैसे physics, chemistry, biology, speed is equal to distance upon time, बचपन से पढ़ते आए हैं, यस और नो। परसेंटेज बचपन से पढ़ते आए हुए हो, ठीक है। अ, अगर आप, मैं आपको H two O, water, guys hydrogen oxygen मिलके वाटर ही बनना है, यस और नो। समझ में आ रहा है, कंसेप्ट क्लियर हो रहा है, ठीक है, ओके। तो बस वही चीज़ है। अब देखो मुझे एक बात बताओ, जो चीज़ें आपको मैंने चार्ट्स में लिख कर दी है सेम चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे लिख कर दी है, कुछ भी अलग नहीं है। बट अगर चार्ट से रिप्रेजेंट करते हो आप अपने एग्जाम में तो एकदम भारी का प्रेजेंटेशन होता है। मैम सिर्फ इतना लिख कर ना, सिर्फ चार्ट बनाने का ना, ऐसे नहीं, ऐसा कभी बोला रे बाबा, ऐसा कब बोला मैंने कि सिर्फ चार्ट बना के आने का? आपको ये भी लिखना है, इस तरह से पैराग्राफ में भी लिखना है, लेकिन शॉर्ट में इस तरह से चार्ट में आपको पूरा प्रेजेंट करना है। समझ में आ रहा है? ठीक है, चलो आ जाओ, सेम चीज़ें हैं, फटाफट फटाफट से पढ़ते हैं। नेचुरल साइंस क्या होता है? चलो एक काम करते हैं, पहले ये पढ़ने से पहले ना हम लोग एक बार चार्ट रिवाइज कर लेते हैं। एक टाइप नेचुरल साइंस, दूसरा type social science. Natural science exact है तो speed is equal to distance upon time ही है, लेकिन ये दस हजार रुपए तो कौन कितना खर्चा करेगा वो नहीं मालूम मुझे, समझ रहे हो? ओके, इसको एग्जैक्ट साइंस बोलते हैं, इसको बिहेवियरल साइंस बोलते हैं, इसको एब्स्ट्रैक्ट साइंस बोलते हैं। समझ में आ रहा है? ये इनएग्जैक्ट है, ये अगर एग्जैक्ट है तो ये इनएग्जैक्ट है। डन, फर्स्ट पॉइंट। ये यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल है, physics, chemistry, biology universally acceptable है। लैबोरेटरी में टेस्ट हुआ है, ये यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल नहीं है, लैबोरेटरी में टेस्ट नहीं हुआ है। ये एम्पेरिकल अप्रोच है, मतलब मैडम एम्पेरिकल अप्रोच मतलब एक्सपेरिमेंटल अप्रोच, एक्सपेरिमेंट करके बना है ये। वैक्सीन जो है, कोविड की जो वैक्सीन है वो ऑब्वियसली एक्सपेरिमेंट्स करके बनी है। समझ में आ रहा है? यहाँ पे क्या एक्सपेरिमेंट करोगे कि इंसान को उठाओगे लैबोरेटरी में डालोगे कि चल बता तू दस हज़ार रुपये तेरे को दे दे, तू कितना खर्चा करेगा? वो तो तुम अभी दो दस हज़ार रुपये वो कुछ और खर्चा करेगा, अगले मिनट दो दस हज़ार रुपये में वो कुछ और खर्चा करेगा। समझ रहे हो? ये इनएग्जैक्ट साइंस है। क्लियर एवरीवन?
बस चलो आ जाओ फटाफट से रिकॉल करते हैं। सेम चीज़ें उसको इंग्लिश लैंग्वेज में लिखना है। Natural science is a science whose laws, ये ऐसा साइंस है जिसके जो लॉज है वो यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल है and the validity can be tested in a laboratory, और उसकी जो वैलिडिटी है वो लैबोरेटरी में टेस्ट कर दी जाती है, ठीक है। ये एग्जैक्ट साइंस है because of their empirical approach, experiment होके आया है इसलिए ये एग्जैक्ट साइंस है। For example physics, chemistry, biology, mathematics, A plus B का whole square, A square plus B square plus two A B, simple. समझ में आ रहा है? ओके, नेक्स्ट तरफ आते हैं सोशल साइंस की तरफ। क्या लिखेंगे अपन कि वो एब्स्ट्रैक्ट है, वो इनएग्जैक्ट है, वो बिहेवियरल है। एज, एज क्यों, क्यों लेकिन एज, अब ये लाइन आपको एक्स्ट्रा की खींचनी है, as it is related to study of human behaviour, क्योंकि वो ह्यूमन बिहेवियर के रिलेटेड की स्टडी है, ठीक है। These are not universally acceptable, guys वो यूनिवर्सली एक्सेप्टेबल तो नहीं है रे भाई। और human behaviour can neither be empirically tested nor studied in laboratory. और ये ह्यूमन बिहेवियर को हम केतकी के बिहेवियर को, हम मोनिका के बिहेवियर को लैबोरेटरी में स्टडी भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है, और उस पर एक्सपेरिमेंट्स भी नहीं कर सकते, ठीक है। ओके, फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल क्या है, जैसे साइकोलॉजी, साइकोलॉजी मेंटल एस्पेक्ट, जैसे सोशल एस्पेक्ट, समझ में आ रहा है? क्लियर एवरीवन? बता दो फटाफट, फटाफट से बता दो, क्या ये कंसेप्ट आप लोगों को क्लियर हुए क्या अच्छी तरह से? एकदम एक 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 वर्ड के अपन ने टुकड़े किए, एकदम तोड़ तरह से हुआ क्या? एकदम टुकड़े टुकड़े कर दिए क्या अपन ने सारी चीजों के? यस, लर्न हुआ, ओके डन। चलो अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। ये लो, अब अगर आपको पूछता है डिस्टिंग्विश बताओ इकोनॉमी और इकोनॉमिक्स में, तो क्या बोलोगे? क्या बोलोगे? It refers to economic activities in an area and how people earn for their life, ये एज इट इज लिख दोगे। तीन टाइप है, ये एज इट इज लिख दोगे, ठीक है। इकोनॉमिक एक्टिविटीज के तीन टाइप है, इकोनॉमी के तीन, तीन टाइप से ये लिख दोगे, first one, second one, third one, ये तो अच्छी तरह से पढ़ा है। इकोनॉमिक्स क्या है? सोशल साइंस है गाइस, सोशल साइंस है, but it is concern with production, distribution, consumption of goods and services. Ma'am यार ये यहाँ तक तो समझ गया था, लेकिन ये यहाँ इसके आगे का नहीं समझ रहा हमको, ये इसके आगे का नहीं समझ रहा हमको। अरे दस हजार रुपए दिए थे, दस हज़ार रुपये था। हमारे ये तीनों बंदों ने अपने लिए कंजम्पशन किया। वही अगर ये दस हज़ार रुपये किसी बॉयज़ के हाथ में लगा होता था तो उसने बोला होता था कि भाई मैं एक छोटा सा शॉप डाल लेता हूँ, पाँच हज़ार का शॉप रेंट पे ले लेता हूँ, या थोड़े बहुत दो तीन हज़ार का माल सामान उसमें डाल देता हूँ, गुड्स वगैरह डाल देता हूँ, और बाद में उसको वहाँ से बेचना शुरू। आपने प्रोडक्शन देखो, ये दस हज़ार रुपये से प्रोडक्शन करना भी पॉसिबल था। और भी इतने कम में नहीं होगा, अगर मैं इसको वन लाख रुपीज़ ले लूँ तब तो हो जाएगा। डिस्ट्रीब्यूशन करना पॉसिबल है। रेडीमेड गुड्स, या तो गुड्स को बना लो, एक लाख रुपए है, या तो गुड्स को बना लो, या तो गुड्स को रेडीमेड गुड्स लाओ, सूरत से साड़ियाँ लाओ, और आपके घर सूरत में साड़ियाँ बहुत रीजनेबल रेट में मिलती है, यस और नो, तो वहाँ से लाए और आपने बेच रहे हो, ठीक है। या फिर कंजम्पशन करना गुड्स एंड सर्विसेज का। यहाँ तक क्लियर हुआ एवरीवन? क्या ये लाइन क्लियर हो गई आप सभी की? गाइज इंपॉर्टेंट है, जब आप आंसर लिखोगे ना तब बहुत दिक्कत आती है, फिर सूझता नहीं है सारी चीज़ें कि मैडम लिखना क्या। अरे बाबा लेक्चर ध्यान से सुन लो, सब समझ में आ जाएगा क्या लिखना। It is a social science which is concerned with production, distribution, consumption. किसका रे भाई? गुड्स का और सर्विसेज का। या तो गुड्स बना लो, या गुड्स को डिस्ट्रीब्यूट कर लो, या साड़ियाँ लाओ साड़ियाँ की बेच दो, या साड़ियाँ ला के खरीद लो पहन लो, कंजम्पशन, या फिर सर्विसेज। सर्विसेज या तो किसी को पढ़ा दो, सर्विस प्रोडक्शन करो, ठीक है, या सर्विसेज डिस्ट्रीब्यूट करो। एक कई जगह होते हैं जो लोग Lectures की फ्रेंचाइजी लेते हैं, कई लोग होते हैं जो Lectures की फ्रेंचाइजी लेते हैं। वो लोग क्या करते हैं, वो लोग जो फैकल्टीज के Lectures होते हैं वो लोग बेचते हैं, ठीक है, वो लोग अपने अपने एरिया में बेचते हैं और उनको कुछ बीच में वो लोग अपना प्रॉफिट मार्जिन रखते हैं। या फिर आप ही को पढ़ना है इसीलिए आपने लेक्चर खरीद लिया, सर्विस दिया, सर्विस पढ़ाना, teaching is a service, doctors की सर्विस, लॉयर की सर्विस, चार्टर्ड अकाउंटेंट की सर्विस, कंपनी सेक्रेटरी की सर्विसेज है। समझ में आ रहा है? Clear till here? Yes everyone, पक्का से बता दो। एनी डाउट बिंदास पूछो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, बिंदास पूछो। और क्लियर हो गया, समझ में आ गया तो वो भी बता दो। डन? समझ में आया? यस, ओके, चलो। अच्छा बच्चे दो मिनट वेट करो, ठीक है, just give me two minutes, दो मिनट में हम लोग, मैं आती हूँ, ठीक है, जस्ट अ सेकेंड, हाँ जस्ट अ सेकेंड। हाँ बोलो, यहाँ तक सबको सारी चीज़ें समझ में आई? तो एक थोड़ा सा और आगे थोड़ा सा पढ़ाऊँ, यस, एक स्टेप और आगे बढ़ेंगे और अभी हम लोग देखते हैं।
मैम ये इकोनॉमिक्स समझ में तो आ गया कि वो सोशल साइंस है, वो कंसर्न रहेगा आपके प्रोडक्शन से, डिस्ट्रीब्यूशन से, कंजम्पशन से रिलेटेड। और ये किन का होगा, या तो वो गुड्स का होगा ये तीनों, या तो सर्विसेज का होगा। ये जी एन एस, अच्छा एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, इलेवेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स हैं हम लोग, आपकी मैम ने ना शॉर्टकट्स, कुछ कुछ जगह शॉर्टकट्स यूज़ किए, जैसे goods and services, goods and services. अब इलेवेंथ स्टैंडर्ड है तो ये टर्म जो है आपके लिए बहुत नया है। गुड्स क्या होते हैं? मोबाइल, जिसको हम लोग छू सकते हैं, देख सकते हैं, छू सकते हैं, ठीक है। टैंजिबल, जो क्या है, टैंजिबल है, जिसे आप छू सकते हो, टच कर सकते हो, टी से टच कर सकते हो। सर्विसेज इनटैंजिबल, इनटैंजिबल, ये आप लोग अकाउंट से पढ़ोगे बट फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। सर्विसेज क्या होती है, जिसे आप छू नहीं सकते, छू नहीं सकते। जैसे मैम एग्जाम्पल ऐसे कौन सी चीज़ें होती हैं, मैं यहाँ पे आपको आज पढ़ा रही हूँ, क्या आप ये सर्विस को जो यहाँ से डायरेक्टली आपके कानों तक जा रही है, क्या आप इसे छू सकते हो? नो। क्या आप रिलायंस कंपनी का गुडविल है, रिलायंस कंपनी का नाम है, नाम, ठीक है, ये जो नाम, जो वर्ड हम मैंने बोला, इसका अकाउंट्स में एक टर्म है गुडविल। क्या आप इस रिलायंस कंपनी, सैमसंग कंपनी की गुडविल को आप छू सकते हो? छू सकते हो? बोलो। नो। वाई मैम? वो इंटैंजिबल है, ठीक है, इंटैंजिबल है। तो ये हमेशा ध्यान रखना, जो गुड्स होते हैं ना, अगर, अच्छा एक चीज़ और बता दूं, ये तो मुझे अभी एकदम से क्लिक हुआ कि आप लोग एकदम फ्रेश फ्रेश आए हो, आपको गुड्स क्या है, सर्विसेज क्या है, इसका मतलब शायद पता होगा, तो मैंने आपको बता दिया। बट अगर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मुझसे छूट जाए, फील फ्री टू आस्क, बिल्कुल पूछो, बिंदास पूछो, ठीक है। कुछ भी डाउट्स है बिंदास पूछो। यहाँ पे एक अकाउंट्स का भी टर्म आ गया तो भी पूछ लेने का कोई दिक्कत नहीं, ठीक है, ओके। टैंजिबल मतलब जिसे आप क्या कर सकते हो, टच कर सकते हो। इनटैंजिबल मतलब जिसको आप टच नहीं कर सकते हो। गई नाम ही काफी है, टच नहीं कर सकते हो। टच नहीं मतलब मैंने काट दिया, टच को काट दिया, टच नहीं कर सकते, यहाँ पे टच कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे टिक टच, यहाँ पे टच नहीं कर, ठीक है, ओके। और गुड्स और सर्विस के इतना बड़ा लिखने के लिए ना मैंने यहाँ पे सिर्फ शॉर्ट लिखा है, जी एंड एस लिखा है बस। चार्ट शॉर्ट बनेंगे तो मज़ा आएगा पढ़ने में, सिर्फ इसलिए। बट आपने एग्जाम में प्रॉपर शिद्दत से, ईमानदारी से गुड्स एंड सर्विसेज ही लिखना, ठीक है, आपने पूरा लिखना है। Alright, okay. Now it is derive from the Greek word oikonomia. कौन सा वर्ड से डिराइव होता है ये? ग्रीक वर्ड इकोनोमिया से डिराइव होता है। मैम ओइको, ओ साइलेंट है, क्या बोलोगे? इकोनोमिया। मैम इकोनोमिया, अरे बाबा आई ई नहीं है। अच्छा आपको एक बात बताऊँ क्या, सीए फाउंडेशन की अगर आप लोग बात करते हो ना तो वहाँ पे कई बार ऑब्जेक्टिव्स आते हैं। बताओ, इकोनोमिया, फिर इकोनोमिया, ठीक है, इकोनोमिया, और क्या रहेगा, और भी कुछ बना लो यार, इकोनोमिया, लो, which one is correct, obviously this part. तो इतनी डिटेल्ड लेवल पे एनालिसिस होती है। इसका मतलब मैडम हम लोग यहीं से आज से ही हम सीए फाउंडेशन की स्टडी कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक समझा, बिल्कुल ठीक समझा। Lectures के दौरान कुछ भी आपको एक्स्ट्रा की चीज़ें आती है ना, मैं बिल्कुल बताऊंगी, ठीक है, डोंट वरी, बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं, बट अगर जैसे अभी एक छोटा सा पार्ट मुझे बताना था तो वो मैंने आपको बता दिया कि भाई इसीलिए एक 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 वर्ड की स्पेलिंग को ध्यान से पढ़ना और ध्यान से लिखना। इसका स्पेलिंग क्या है? इकोनोमिया, जिसका मतलब क्या होता है? Household management of resources. इसका मतलब, इसका मतलब होता है आपके घर में जितने भी रिसोर्सेज है उसको अच्छी तरह से मैनेज करो। घर कहाँ से आ गया मैडम बीच में? अरे बाबा, घर मतलब उनका मतलब ये है कि ये तुम्हारा इंडिया, तुम्हारे इंडिया में जितने भी, ये तुम्हारे इंडिया है, ठीक है, इंडिया के अंदर जितने भी रिसोर्सेज है उसको बेहतरीन तरह से यूटिलाइज करो। समझ में आया मैम? अच्छा, ये हाउस होल्ड मतलब उनका मतलब था इंडिया, हाँ जी। तो ये रिसोर्सेज मतलब क्या? ये रिसोर्सेज हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में देखेंगे, मतलब नेक्स्ट सॉरी नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे, ठीक है। फिर हम लोग माइक्रो इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स, ये सारी चीज़ें हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। ऑल राइट, आई होप आप लोगों को Lectures बहुत बेहतरीन तरह से समझ में आया। And in case of any doubts feel free to contact, ठीक है। आपको नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर भी दिया है यहाँ पे, है ना, व्हाट्सएप नंबर दे दिया, सारी चीज़ें दे दिया है, ठीक है। ओके चलो guys, so will stop till here. इसके अगला लेक्चर हम लोग कल कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। ओके, तब तक के लिए अलविदा, चलो bye everyone, take care, bye bye.